हम सबने दो देशों के बीच किसी अपराधी की अदला बदली अक्सर फिल्मों में ही देखी है, लेकिन इस बार ये एक्सचेंज की डील रियल में हुई है और ये देश कोई और नहीं America और रूस हैं। जिन दो कैदियों के लिए दोनों देशों ने ये डील की है उनका नाम brittney griner और victor bout है। वहीं कुछ लोगों का मानना है कि इस डील से रूस को ज़्यादा फायदा हुआ है और ये डील एक तरह से हाथी और चींटी के बीच हुई है। आइए समझते हैं असल में मामला क्या है। नमस्ते, मैं शिवम हूं और आप हैं manchh पर। कुछ समय पहले America और रूस के बीच एक मीटिंग में एक डील हुई थी। इस मीटिंग का सीधा सा मतलब था America की दो बार की Olympic gold medalist Brittney Griner और एक समय रूस के सबसे बड़े हथियार सप्लायर victor bout की रिहाई। brittney griner जो रूस की जेल में इस साल फरवरी से बंद थी, तो वहीं victor bout साल दो हज़ार दस से America की जेल में बंद था। एक समय America ब्रिटनी के बदले victor bout को छोड़ने के लिए राजी नहीं हो रहा था, पर रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन की जिद के आगे उसे झुकना पड़ा। दोनों कैदियों की अदला बदली अबू धाबी के एक एयरपोर्ट पर हुई है और दोनों अपने अपने देश पहुंच गए हैं। America की star basketball player Brittney Griner को फरवरी में रूस के मॉस्को एयरपोर्ट पर अरेस्ट किया गया था। वजह थी उनके पास से नशीला पदार्थ मिला था जो रूस में पूरी तरह से बैन था, लेकिन ये पदार्थ America में बैन नहीं था। बाद में वहां की एक कोर्ट ने उन्हें नौ साल की कड़ी सजा सुनाई थी, लेकिन अब वो रिहा होकर America पहुंच गई हैं। वहीं victor bout रूस का बड़ा Arms Dealer है और इसे मौत का सौदागर भी कहा जाता है, क्योंकि पाकिस्तान, अफगानिस्तान जैसे देशों में प्रतिबंधित संगठनों को हिंसा फैलाने के लिए खतरनाक हथियार ये सप्लाई करता था। साल दो हज़ार आठ में America ने इसे एक स्टिंग ऑपरेशन के जरिए थाईलैंड से गिरफ्तार किया था। बाद में America की एक कोर्ट ने इसे पच्चीस साल की सजा सुनाई थी। तब से ये America की जेल में बंद था, लेकिन इस डील के बाद ये रिहा हो गया है। victor bout पर हॉलीवुड में कई फिल्में भी बन चुकी हैं। दोनों देशों के बीच हुई इस हाई प्रोफाइल डील को लेकर आप क्या कहना चाहेंगे, कमेंट करके जरूर बताएं। इस स्टोरी को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसे ही और वीडियोस का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें।